नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DIKSHANT IAS के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं डॉक्टर फैयाज हुसैन स्वागत करता हूं आपका CURRENT INSIGHTS में। जैसा कि आप जानते हैं कि CURRENT INSIGHTS के माध्यम से हम करंट अफेयर्स का एक टॉपिक लाते हैं, एक बिंदु लाते हैं, फिर जिस पर बातचीत करते हैं, उसको समझने का प्रयास करते हैं। तो आज उसी क्रम में एक महत्वपूर्ण टॉपिक को लेकर आया हूं, आपके साथ बातचीत करूंगा, समझूंगा। और आज हमारा जो टॉपिक है वो हमारे UPSC के पर्सपेक्टिव से बहुत महत्वपूर्ण है, उसके साथ साथ महिलाओं की सुरक्षा से जुड़ा हुआ विषय भी है। इससे पहले हमने बात की थी महिलाओं की सुरक्षा से जुड़े हुए विषय पर, एक और वीडियो में हमने बात की थी और तब हमने समझा था कि जो कोलकाता में जो रेप और मर्डर केस था उस पर्सपेक्टिव में महिलाओं की सुरक्षा पे बहुत अच्छे तरीके से आपने और हमने मिलकर उस पूरे विषय को समझा था, उस पूरे विषय को समझने का प्रयास किया था। तो आज फिर से हमारा जो टॉपिक है वो महिला सुरक्षा से जुड़ा हुआ है, लेकिन ये टॉपिक थोड़ा सा अलग है। ये टॉपिक महिला सुरक्षा से जुड़ा हुआ है, महिला रिस्पेक्ट, वुमेन रिस्पेक्ट से जुड़ा हुआ है, लेकिन इस पूरे मामले को हमें अलग तरीके से देखने का प्रयास करना है। आज जो हमारा देखने का नजरिया होगा, देखने का जो पॉइंट ऑफ व्यू होगा वो डिफरेंट होगा। आ, कोलकाता रेप और मर्डर केस के पर्सपेक्टिव में हम चीज़ों को नहीं समझ रहे हैं, आज हम चीज़ों को अलग तरीके से समझ रहे हैं। और आज हमारा टॉपिक क्या है, क्या हमारा जो बॉलीवुड है वहाँ महिलाओं के साथ भेदभाव होता है या नहीं होता है। आज हमें ये बात समझना है कि हमारी जो फिल्म इंडस्ट्री है, हमारा जो फिल्म उद्योग है, मुंबई जहां भारत सिनेमा की फिल्में बनती हैं, भारतीय सिनेमा को हम लोग बॉलीवुड कहते हैं, और जो हमारा अमेरिकी सिनेमा है वहाँ एक हॉलीवुड जगह है, उसको हॉलीवुड कहते हैं। तो जो बॉलीवुड है और हॉलीवुड है और टॉलीवुड है और चाहे साउथ इंडियन सिनेमा हो, क्या जितना भी सिनेमा है, जहाँ भी फिल्में बनती हैं, बॉलीवुड हॉलीवुड सभी में, क्या सभी स्तर पर महिलाओं के साथ भेदभाव होता है? हमने अभी तक बात की होगी परिवार में महिलाओं के साथ हो रहा भेदभाव या फिर कार्य स्थल पर महिलाओं के साथ हो रहा भेदभाव। वीमेन डिस्क्रिमिनेशन की जब हम बात करते हैं तो at the family level and discrimination with the women on the working place और वर्क प्लेस पर हमने बात की है। लेकिन आज का जो हमारा विषय है वो विषय है कि हमारा जो फिल्म इंडस्ट्री है, हमारा जो फिल्म उद्योग है जिसे कि हम बॉलीवुड कहते हैं, क्या वहाँ भी महिलाओं के साथ भेदभाव होता है? क्या वहाँ भी महिलाओं को डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ता है? Women's faced discrimination in the film industry or not. So this issue is very very important for our UPSCPreparation and for our in general knowledge also. तो आज इस विषय को समझेंगे, बातचीत करेंगे। अब सवाल ये है कि इस विषय को हम क्यों समझ रहे हैं, इस विषय पर आज हम बातचीत क्यों कर रहे हैं कि हमारी फिल्म इंडस्ट्री में महिलाओं के साथ भेदभाव होता है या महिलाओं के साथ भेदभाव हो रहा है। तो ये विषय हमें आज इसलिए समझना पड़ रहा है क्योंकि हाल फिलहाल में एक रिपोर्ट आई है जिसको हमने कहा है justice Hema committee report. Hema एक न्यायाधीश हैं, इनकी अध्यक्षता में, इनके चेयरमैनशिप में बेटा एक कमेटी का गठन किया गया था, एक कमेटी की स्थापना की गई थी और इस कमेटी की रिपोर्ट को हाल फिलहाल पब्लिश किया गया है। इस कमेटी की सिफारिशों को उन्होंने रिपोर्ट में जो बातें कही थी उसको हाल फिलहाल पब्लिश किया गया है। तो हेमा कमेटी जो रिपोर्ट है, हेमा कमेटी ने जो रिपोर्ट सबमिट की है, उस रिपोर्ट के पर्सपेक्टिव में फिर से एक बार बात हो रही है कि क्या हमारे फिल्म इंडस्ट्री में महिलाएं सुरक्षित हैं या सेफ हैं वो women in the film industry, और there is any discrimination with the women in the film industry of India, that is Bollywood. तो इसके बारे में हमें बात करनी है। तो आज का हमारा टॉपिक है film industry and women's rights, हमारा सिनेमा उद्योग और महिलाओं के अधिकार। ये विषय आपका UPSC जो सीएसई एग्जामिनेशन है उसकी मुख्य परीक्षा में जीएस वन पेपर से जुड़ सकता है। बेटा किससे जुड़ सकता है? जीएस वन पेपर से जुड़ सकता है, जिसको हम सोसाइटी के तौर पर देख रहे हैं, जिसको समाज के तौर पर जुड़ रहे हैं, वहां पर इसको हम देख सकते हैं। इसके अलावा हम इसको साइंस एंड टेक्नोलॉजी में देख सकते हैं, क्योंकि सिनेमा बॉलीवुड टेक्नोलॉजी के पर्सपेक्टिव में आजकल चीज़ें उभर कर आ रही हैं। तो ये जीएस पेपर वन से भी जुड़ा हुआ है, जीएस पेपर थ्री से जुड़ा हुआ है। जीएस पेपर थ्री में भी इकोनॉमी से जुड़ा हो सकता है कि फिल्म इंडस्ट्री में जो हमारी महिलाएं काम करती हैं, क्या उन्हें पुरुषों के समान वेतन मिलता है, उन्हें पुरुषों के समान जो है वेतन मिलता है, उन्हें पुरुषों के समान जो है सैलरी मिलती है। और ये स्पेशली जुड़ा होगा हमारा भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनतालीस डी से जुड़ा हुआ होगा, उनतालीस घा से जुड़ा हुआ, क्योंकि उनतालीस घा क्या कहता है कि equal pay for equal work for women and man, महिला और पुरुष दोनों के लिए समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाना चाहिए। तो हमारे पॉलिटी में भी है, गवर्नेंस में भी है, सोसाइटी में भी है, इसके अलावा इकोनॉमी में भी है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी, और ऊपर से एथिक्स वाले पेपर में भी ये विषय बेटा आपका जुड़ जाता है। जीएस पेपर फोर में भी ये विषय आपका जुड़ जाता है, क्योंकि वहां भी महिला सुरक्षा की बात हो रही है। तो this is very very essential and very very too much important for our preparation UPSC CSE examination. तो उसी पर्सपेक्टिव में चीजों को समझेंगे। तो आज जो पूरा चर्चा का विषय है, आज जो पूरा चर्चा हमारे होने वाली है, वो चर्चा इसी विषय पर होने वाली है कि क्या हमारे फिल्म इंडस्ट्री में हमारी महिलाओं के साथ भेदभाव हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो अब थोड़ी सी बात करते हैं कि हेमा कमेटी जो है, ये कमेटी क्या है, राइट। तो भूमिका क्या है, सबसे पहले इंट्रोडक्शन क्या है उसको देखते हैं। भूमिका ये है कि the justice Hema committee report was released by the Kerala government on Monday. कह रहे हैं कि मंडे को केरल की सरकार ने जस्टिस हेमा कमेटी की रिपोर्ट को क्या किया बेटा, रिलीज्ड किया है, उसको प्रकाशित किया है। Four and half years after it was submitted to the chief minister. कह रहे हैं कि लगभग साढ़े चार साल के बाद इस रिपोर्ट को बाहर लाया गया है, जबकि इसे चीफ मिनिस्टर को लगभग साढ़े चार साल पहले दे दिया गया था। ये भी अपने आप में एक बड़ी बात है कि हेमा कमेटी जो गठित की गई थी, न्यायाधीश न्यायमूर्ति थी हेमा की अध्यक्षता में, उन्होंने महिला और सिनेमा में महिलाओं की स्थिति पर अपनी रिपोर्ट को लगभग साढ़े चार साल पहले केरल के मुख्यमंत्री को सौंप दिया था। लेकिन केरल के मुख्यमंत्री ने यह रिपोर्ट लगभग साढ़े चार साल बाद प्रकाशित की है। The 233 page document provides a damning indictment of the discrimination and exploitation faced by women in the Malayalam film industry. और स्पेशली ये जो रिपोर्ट है, हेमा कमेटी की जो रिपोर्ट है, जो लगभग साढ़े चार साल बाद केरल के मुख्यमंत्री ने इसको प्रकाशित किया है, लोगों के सामने रखा है। और ये रिपोर्ट किस पर बात करती है कि मलयालम की हमारी जो फिल्म इंडस्ट्री है, केरल की जो फिल्म इंडस्ट्री है, उस फिल्म इंडस्ट्रीज में महिलाओं को कौन-कौन से भेदभाव और कौन-कौन से शोषण का सामना करना पड़ता है। तो हेमा कमेटी रिपोर्ट बेटा किससे रिलेटेड है? मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में महिलाओं द्वारा सामना किए जाने वाले भेदभाव और शोषण से संबंधित है। Hema committee report is related to the discrimination and exploitation faced by women in the Malayalam film industry. Hema Committee report is not related to the discrimination and exploitation faced by women in the Bollywood, but Hema Committee report is especially related to the exploitation and discrimination with the women in the Malayalam film industry. तो ये वाली बात जरूर याद रखना कि हेमा कमेटी की जब भी बात होगी, इस, इस रिपोर्ट की जब भी बात होगी, तो मलयालम सिनेमा में महिलाओं के साथ क्या भेदभाव हो रहा है उसके संदर्भ में इस रिपोर्ट को, अ, लाया गया है। अब सवाल यह है कि हेमा कमेटी ने जो रिपोर्ट अपनी दी है, या कहें कि न्यायाधीश और न्यायमूर्ति हेमा की अध्यक्षता में जो एक समिति गठित की गई थी, उस समिति ने जो रिपोर्ट अपनी प्रस्तुत की है कि मलयालम मतलब केरल का जो सिनेमा है, केरल की जो फिल्म इंडस्ट्री है, वहां महिलाओं के साथ क्या भेदभाव हो रहा है, महिलाओं के साथ क्या स्थिति है, उसके संदर्भ में इन्होंने अपनी रिपोर्ट सौंपी है। तो अब सवाल है कि इस रिपोर्ट, आ, को लाया जब गया है तो ये इस कमेटी का गठन जो है वो क्यों किया गया था इस <clears throat> पर्सपेक्टिव में। तो देखते हैं what led to the formation of the justice Hema committee. अब सवाल यह है कि आखिर हमने है, जस्टिस हेमा के चेयरमैनशिप में कमेटी का गठन क्यों किया था। On February 17, 2017, a leading Malayalam film actress was abducted and sexually assaulted in her car by a group of men. कह रहे हैं कि 2017 में क्या हुआ कि मलयालम फिल्म जो इंडस्ट्री है, केरल की जो फिल्म इंडस्ट्री है, उसकी जो महिला एक अभिनेत्री थी, एक्ट्रेस थी, उनके साथ उनकी ही कार में कुछ पुरुषों ने, अ, असॉल्ट किया उनको, यौन शोषण किया उनका, और उनके साथ जो है लगभग बलात्कार जैसी स्थिति बनकर सामने आई। A prominent actor would later be implicated in the case which sparked outrage across Kerala and brought under the scanner the discriminatory treatment faced by women in the Malayalam film industry. कह रहे हैं कि केरल का ये फिल्म इंडस्ट्री जो है, मलयालम फिल्म इंडस्ट्री जिसे हम कहते हैं, वहां की एक अभिनेत्री थी, एक एक्ट्रेस थी, उनके कार में ही कुछ पुरुषों के द्वारा उनके साथ यौन शोषण किया गया। लेकिन बाद में जब जांच हुई तो उसमें क्या नाम निकल कर आया, मलयालम फिल्म इंडस्ट्री के एक महत्वपूर्ण हीरो थे, बड़े फेमस हीरो थे, उनका नाम उभर कर सामने आया इस पूरी कहानी में। जब ये बात उभर कर आई कि इतने बड़े एक्टर, इतने महत्वपूर्ण एक्टर, इतने फेमस एक्टर ऐसी घटनाओं में शामिल हो सकते हैं, तो इसका मतलब है कि फिल्म इंडस्ट्री में, स्पेशली मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में महिलाओं के साथ भेदभाव होता है, महिलाओं के साथ यौन शोषण की घटनाएं देखने को मिलती हैं। तो न्यायमूर्ति जस्टिस हेमा के चेयरमैनशिप में, अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई। And the basic purpose of committee was to review the status of women in the Malayalam film industry, कि मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में महिलाओं की क्या स्थिति है उसकी जांच के लिए क्या बनाई गई, एक समिति का गठन किया गया। और इसी समिति की रिपोर्ट को लगभग साढ़े चार साल बाद अब जो है रिलीज किया गया है। The women in cinema collective, एक, एक संगठन है वहां का, is comprising women actors, producers, directors and technicians was formed in response to this incident. कह रहे हैं कि इस जो घटना जो हुई, जो वहां की जो महिला थी, एक्ट्रेस थी, उनके साथ जो यौन शोषण किया गया, उसके बाद एक संगठन बनाया गया डब्ल्यूसीसी, और उसमें कौन-कौन शामिल था, वहां के एक्टर्स, वुमेन एक्टर्स थी, वहां के, अ, डायरेक्टर थे, प्रोड्यूसर्स थे, टेक्नीशियंस थे, उनके द्वारा संगठन बनाया गया। और इस संगठन ने क्या किया, On May 18, 2017, the VCC submitted a petition to the Kerala Chief Minister demanding an inquiry into the incident and larger gender issue, uh, state's film industry. और जो एक संगठन बना इस घटना के बाद, उस संगठन ने क्या किया कि केरल के मुख्यमंत्री के पास एक याचिका लगाई और उस याचिका में कहा कि केरल की जो फिल्म इंडस्ट्री है उसमें महिलाओं के साथ बहुत भेदभाव होते हैं, इसलिए उसकी निष्पक्ष जांच की जानी चाहिए। अब इसके बाद क्या हुआ, In July, the state government formed a three-member committee headed by the Justice K. Hema. कह रहे हैं कि जब डब्ल्यू बी सी सी ने क्या किया कि ये कहा कि film industry, Malayalam film industry में महिलाओं के साथ भेदभाव होता है, तो चीफ मिनिस्टर ने क्या किया कि एक जस्टिस हैं के हेमा, उनकी अध्यक्षता में तीन सदस्यीय एक समिति का गठन किया और इस समिति को कार्य दिया कि आपको ये जांच करना है कि मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में महिलाओं की स्थिति क्या बनी हुई है, right. A retired Kerala high court जज, ये कौन है, केरल हाई कोर्ट की रिटायर्ड जज थी, to look into issue of sexual harassment and pervasive gender inequality in the Malayalam film industry. और इनका काम क्या था इस कमेटी का, इस कमेटी का काम था मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में जो है यौन शोषण होना और महिलाओं के साथ लैंगिक भेदभाव होना। After speaking to multiple women in the industry on a variety of issue, the committee submitted 395 page report, 395 page report to Kerala Chief Minister to in 2019। कह रहे हैं कि इस कमेटी ने बहुत सारी महिलाओं से बात करी और लगभग 2019 में, लगभग, अ, 2019 में उन्होंने क्या किया कि अपनी रिपोर्ट जो है केरल के मुख्यमंत्री को सौंप दी, केरल के मुख्यमंत्री को दे दी। और 2019 में समिति ने ये वो है, के हेमा जी हैं ये, ठीक है। 2019 में इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी, लेकिन इनकी रिपोर्ट को पब्लिश कब किया जा रहा है? 2024 में किया जा रहा है। लगभग साढ़े चार साल बाद इस रिपोर्ट की बातों को जनता के सामने लाया गया। तो लोग ये भी कह रहे हैं कि आखिर केरल के मुख्यमंत्री और केरल की सरकार को साढ़े चार साल क्यों लगे हेमा कमेटी की रिपोर्ट को बाहर लाने में, लोगों के सामने लाने में? ये भी एक कंसर्न है, गंभीर सवाल बना हुआ है। अब यही क्वेश्चन है कि what was the reason behind the delay in the release of the report. कह रहे हैं कि जो हेमा कमेटी है, जो उनकी जो रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट को बाहर लाने में साढ़े चार साल आपको क्यों लगे, ये भी एक गंभीर विषय है, इस पर भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। Many have criticized the delay in the release of the Hema Committee report. कह रहे हैं कि बहुत सारे लोगों ने हेमा कमेटी की रिपोर्ट जो है लगभग साढ़े चार साल बाद आ, इसको रिलीज किया गया है, इसकी आलोचना की है। और क्या आलोचना की है? मंडे में Congress MP member of parliament Shashi Tharoor ने क्या कहा है कि it is absolutely shameful and shocking that the government sat on this report for nearly five years now. Shashi Tharoor ने कहा कि अपने आप में बहुत दुखद है कि केरल की सरकार लगभग पांच साल बाद इस रिपोर्ट को क्या कर रही है, लोगों के सामने लेकर आ रही है। और कांग्रेस के फिर से हैं वाईडी सतीसन, इन्होंने क्या कहा, leader of opposition in the state assembly, Kerala की विधानसभा में जो विपक्ष के नेता हैं उन्होंने भी कहा है कि इस रिपोर्ट को इसलिए देर से लाया गया है क्योंकि ये रिपोर्ट क्या कर रही है, फिल्म इंडस्ट्री के बड़े-बड़े लोगों का नाम सामने लेकर आ रही है और केरल की सरकार नहीं चाहती है कि केरल की फिल्म इंडस्ट्री के जो बड़े-बड़े हीरो हैं उनके नाम सामने आए। इसका मतलब है कि केरल के नेता और केरल की सरकार किसे बचाने में लगी हुई है, मलयालम फिल्म इंडस्ट्री के बड़े-बड़े हीरो हैं उनको बचाने में लगी हुई है। और किसके सर, खिलाफ सरकार कार्य कर रही है, महिलाओं के खिलाफ सरकार कार्य करने की बात इन्होंने कही है कि सरकार ऐसा कर रही है। The government has however maintained that the delay in the publishing the report was due to the sensitive information it contained. और इन्होंने कहा कि सरकार ने ऐसा क्यों किया कि रिपोर्ट को देर से पब्लिश किया, क्योंकि इस रिपोर्ट में कुछ ऐसी बातें थीं जो पूरे मलयालम फिल्म इंडस्ट्री को और पूरे केरल को जो है बहुत सेंसिटिव तरीके से प्रभावित कर सकती थी, right. And the privacy concern which it release. Justice Hema has written to the government on February 19, 2020 और that the report not be released due to the sensitive nature of the information. और विजयन सेड ऑन ट्यूसडे। अच्छा, अब वहाँ के मुख्यमंत्री ने भी अपना थोड़ा सा आंसर किया है। उन्होंने कहा है कि रिपोर्ट में कुछ ऐसी बातें थी जिससे हम उसको पब्लिश नहीं कर पाए, तो ये बात बनी हुई है, राइट वन, ठीक है। और वहाँ के जो मिनिस्टर थे, कल्चरल मिनिस्टर, उन्होंने भी सरकार का बचाव किया है। उन्होंने कहा है कि रिपोर्ट हम इसलिए बाहर लेके नहीं आ पाए ताकि बहुत ज़्यादा सेंसिटिव इशू था जिससे कि लोगों में बहुत ज़्यादा गुस्सा हो सकता था, इसलिए रिपोर्ट को हमने जल्दी से पब्लिश नहीं किया। मतलब कि अब लगभग साढ़े चार साल बाद रिपोर्ट आई है, तो एक तरफ जो अपोजिशन है वो इस बात का क्रिटिसाइज कर रहा है कि रिपोर्ट को लाने में इतना देर क्यों लगी, और सरकार अपना बचाव कर रही है, right. Why has the report been released now? अब रिपोर्ट को रिलीज क्यों कर रहे हैं ये? इन जनवरी 2022 The Kerala government formed a panel to work out a plan to implement the recommendations of Hema Commission report. कह रहे हैं कि 2022 में केरल की सरकार ने क्या किया कि एक टास्क फोर्स बनाया। क्या बनाया? एक पैनल बनाया। और उस पैनल का काम क्या था? उस पैनल का काम था कि हेमा जो कमिटी की रिपोर्ट थी उस रिपोर्ट को कैसे इंप्लीमेंट किया जाए, उसके रिकमेंडेशंस को, उसकी जांच करना इस पैनल को काम दिया गया, right. This panel came up with vague draft recommendations in May 2022। कह रहे हैं कि जनवरी में पैनल बनाया, मई 2022 में पैनल ने क्या किया कि हेमा कमिटी की जो रिपोर्ट में जो रिकमेंडेशंस थी या जो बातें थी उन बातों में कुछ कुछ चेंज किया गया, right. Subsequently, five rights to information activist and media personnel approach to Kerala State Information Commission for the more details. और वहां के जो आरटीआई एक्टिविस्ट हैं उनका कहना है कि इस पैनल ने, जिस पैनल का गठन केरल की सरकार ने किया था हेमा कमेटी की रिपोर्ट का रिव्यू करने के लिए, तो जो आरटीआई एक्टिविस्ट हैं उनका कहना है कि इस पैनल ने हेमा कमेटी की रिपोर्ट से कुछ सेंसिटिव इशू उठा के बाहर निकाल दिया है और अब इस रिपोर्ट को पब्लिश किया जा रहा है क्योंकि इसमें बहुत सेंसिटिव बातें नहीं है। मतलब सरकार ने हेमा कमेटी की रिपोर्ट से कुछ कुछ ऐसी बातों को निकाल दिया है जिससे कुछ डिस्टर्बेंस हो सकता था या जिससे कुछ विशेष लोगों को नुकसान हो सकता था। तो ये स्थिति उभर कर आ रही है, ठीक है। अब है कि केरल का जो इंफॉर्मेशन कमीशन है उन्होंने क्या किया है, favour of a control release of the report of to the petitioner, ठीक है। और कहा गया है कि हाँ ये बात सही है, इंफॉर्मेशन जो सूचना आयोग है उन्होंने कहा है कि ये बात सही है कि हेमा कमेटी ने जो रिपोर्ट सबमिट करी थी उस रिपोर्ट में से कुछ बातें निकाल दी गई हैं और कुछ कुछ पेज भी निकाल दिए गए हैं। इसका मतलब है कि अगर सरकार अब साढ़े चार साल बाद, लगभग पाँच साल बाद हेमा कमेटी की रिपोर्ट को पब्लिश कर रही है, इसका मतलब है कि सरकार ने हेमा कमेटी की रिपोर्ट में से वो बातें निकाल दी हैं जो सरकार के विरुद्ध हो सकती थी या सरकार को नुकसान पहुंचा सकती थी, या मलयालम फिल्म इंडस्ट्री या केरल फिल्म इंडस्ट्री के जो स्पेशली डोमिनेंट मेल एक्टर्स हैं उनके नुकसान पहुंचा सकती थी। इसका मतलब है सरकार ने क्या किया कि हेमा कमेटी की रिपोर्ट को अपने हिसाब से मॉडिफाइड कर लिया और फिर उसको जो है लोगों के सामने पब्लिश किया। तो यही पॉइंट था कि आखिर अब केरल की सरकार ने इस रिपोर्ट को पब्लिश क्यों किया, क्योंकि केरल की सरकार ने क्या कर लिया है, इस रिपोर्ट के कंटेंट को अपने लिए बना लिया है, अपने हिसाब से बना लिया है, राइट। और ये वो एक्ट्रेस, राइट। चलो, और रिपोर्ट में क्या हुआ है, अब लोगों ने बहुत सारे पिटीशन डाले हैं सरकार के सामने, पर उससे कुछ होने वाला नहीं है क्योंकि रिपोर्ट जो है पब्लिश बेटा कर दी गई है। अब थोड़ा सा ये देख लेते हैं कि इस रिपोर्ट में क्या-क्या बातें कही गई हैं, क्या-क्या बातों का जिक्र किया गया था हेमा कमेटी की रिपोर्ट में, राइट। कुछ take away from the reports क्या है, a culture of sexual harassment pervades the Malayalam film industry. Report में क्लियरली ये बात कही गई है कि मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में महिलाओं के साथ यौन शोषण होता है, महिलाओं का सेक्सुअल हैरेसमेंट होता है। The committee reported the existence of casting couch Frequent suggestive and vulgar comments made by men at the work place and drunk male co-actors facing themselves into rooms of women. और इस रिपोर्ट में स्पष्टली कहा गया है कि केरल की जो फिल्म इंडस्ट्री है या मलयालम फिल्म इंडस्ट्री है, उसके जो मेल एक्टर हैं वो मेल एक्टर जो है महिलाओं के रूम में आ, शराब पी के घुस जाते हैं, अल्कोहल पी के घुस जाते हैं, उनके साथ बदतमीजी करते हैं। कास्टिंग काउच का भी नाम आपने सुना होगा। किसका? कास्टिंग काउच का मतलब क्या होता है? Wherein powerful man demand sexual favours from women in return for opportunities in films. होता है कि अगर कोई लड़की हीरोइन बनने जा रही है, कोई लड़की जो है एक्ट्रेस बनने जा रही है, तो उस पर डायरेक्टर, प्रोड्यूसर या एक्टर जो है वो सेक्सुअली फेवर की डिमांड करते हैं उन्हें रोल देने के लिए। तो कास्टिंग काउच भी एक बड़ी समस्या है, केवल मलयालम फिल्म इंडस्ट्री की समस्या नहीं है, ये बॉलीवुड की भी एक बड़ी समस्या है। तो इस रिपोर्ट में ये बातें कही गई हैं कि कास्टिंग काउच क्लियरली पाया जाता है, राइट वन, और उनके साथ वर्क प्लेस पर ये ड्रंक होके शराब पी के छेड़छाड़ की जाती है, राइट वन, और उनके रूम में एक्टर सीधा घुस जाता है जबकि नहीं होना चाहिए। तो रिपोर्ट में ये बात क्लियरली बोली गई है कि मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में महिलाओं के साथ भेदभाव होता है, उनके साथ भेदभाव हो रहा है। A fear of retribution prevent sexual harassment from being reported. कह रहे हैं कि रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि सेक्सुअल हैरेसमेंट की रिपोर्ट भी महिलाएं बहुत खुलकर सामने लेकर नहीं आती। Justice Hema writes in the report, many who were examined before the committee were afraid to reveal things which they experienced. और हेमा ने कहा है कि जब हम लोगों ने फिल्म इंडस्ट्री की बहुत सारी महिलाओं को बुलाया तो महिलाएं जो हैं कि किसी एक्टर के विरुद्ध कुछ बोलना ही नहीं चाह रही हैं, जबकि उनके साथ गलत हुआ है, क्योंकि वो डरते हैं कि अगर वो ऐसा बोलेंगे तो इंडस्ट्री से बाहर कर दिए जाएंगे, इंडस्ट्री से अलग कर दिया जाएगा, या फिर उन्हें लाइफ थ्रेट मिल सकता है, जीवन को खतरा मिल सकता है। तो एक गंभीर समस्या बनी हुई है, मतलब कि फिल्म इंडस्ट्री में एक्सप्लॉयटेशन है लेकिन उसको रिवील नहीं किया जा रहा है। और एक उन्होंने वर्ड यूज किया है माफिया, और ऑल मेन माफिया उन्होंने कहा है कि फिल्म मलयालम फिल्म इंडस्ट्री के जो पुरुष हैं वो सभी माफिया के तौर पर काम कर रहे हैं और महिलाओं के साथ जो है व्यापक स्तर पर भेदभाव बेटा हो रहा है और ये भेदभाव देखने को मिलता है। और मेल डोमिनेटेड इंडस्ट्री है, फेल हुई है किस चीज में? महिलाओं को बेसिक फैसिलिटीज देने में फेल हुई है। जहां पर शूटिंग होती है, जहां पर डायरेक्टर के चीजें हैं, जहां पर फिल्म इंडस्ट्री है, महिलाओं के लिए वॉशरूम नहीं है, महिलाओं के लिए अलग से रूम नहीं है, महिलाओं के लिए अलग से बैठने की जगह नहीं है, महिलाओं के लिए प्रॉपर चीजें नहीं बनाई गई। तो फिल्म इंडस्ट्री में महिलाओं के लिए वो फैसिलिटीज नहीं है जो फैसिलिटीज होनी चाहिए, ये रिपोर्ट में क्लियरली बोला गया है। और lack of gender parity with respect to remunerations in primarily due to the absence of written contract. और सबसे बड़ी बात जो है, जिस पर मैं बहुत देर से सोच रहा था कि आपसे बात की जाएगी, वो सबसे बड़ी बात है कि फिल्म इंडस्ट्री में महिलाओं को समान कार्य के लिए समान वेतन नहीं मिलता है। किसी एक हीरो को दो दो चार चार करोड़ रुपए मिलते हैं, वही महिलाओं को कुछ लाख रुपए में देकर बात को खत्म कर दिया जाता है। और महिलाओं के साथ जो है, अब देखो कि पठान मूवी बन रही है, पठान मूवी में सलमान खान, सॉरी शाहरुख खान, सलमान खान को बड़ा हैवी पैसा दिया जा रहा है, लेकिन दीपिका पादुकोण को उतना अधिक पैसा नहीं दिया जा रहा है, उनकी सैलरी उतनी अधिक नहीं है।
आखिर महिलाएं इतने बड़े स्तर पर होने के बाद भी अपनी अधिक सैलरी को नहीं ले पा रहे हैं, नहीं पा रहे हैं। तो इस रिपोर्ट में ये सारी बातें की गई हैं। लेकिन इस रिपोर्ट में जो बातें की गई मलयालम फिल्म इंडस्ट्री के पर्सपेक्टिव में की गई हैं। लेकिन महिलाओं के साथ बेटा भेदभाव केवल मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में नहीं हो रहा है, महिलाओं के साथ भेदभाव हमें बॉलीवुड में भी देखने को मिलता है। और इस पर बहुत सारी फिल्में बनाई गई हैं जहां पर ये क्लियरली बताया गया है कि फिल्म इंडस्ट्री में महिलाओं के साथ भेदभाव होता है, महिलाओं के साथ छेड़छाड़ होती है, महिलाओं के साथ वो व्यवहार नहीं किया जाता है जो व्यवहार किया जाना चाहिए। तो हेमा कमेटी की रिपोर्ट की हमने बात करी, हेमा कमेटी की रिपोर्ट क्या है, और बॉलीवुड में भी हमने देखा कि यहाँ पर भेदभाव हो रहा है। तो ये सेशन जो है आपके लिए मैंने स्पेशली इसलिए तैयार किया था क्योंकि एक तो हेमा कमेटी रिपोर्ट आई है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि किस पर्सपेक्टिव में आई है, और हमें ये भी देखना है कि फिल्म इंडस्ट्री जिसका हम लोग बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, जिसके लिए पूरी हमारा समाज, पूरा हमारा सोसाइटी जो है बिल्कुल एकदम से पागल होती है कोई फिल्म आने के लिए, पाँच पाँच सौ, छः सौ का, एक एक हज़ार, दो दो हज़ार करोड़ का बिजनेस फिल्में करती हैं, लेकिन वो फिल्म इंडस्ट्री भी महिलाओं के प्रति सुरक्षित नहीं है, महिलाओं के प्रति भेदभाव रखती है, महिलाओं के प्रति कार्यस्थल पर यौन शोषण जैसी घटनाएं पाई जा रही हैं, महिलाओं के लिए सेक्सुअल हरासमेंट जैसी घटनाएं पाई जा रही हैं, महिलाओं को समान कार्य के लिए समान वेतन नहीं मिल रहा है। और हम ये मानते हैं कि हमारे जो फिल्म के एक्टर्स हैं बहुत पढ़े लिखे होते हैं, बहुत ब्रिलियंट होते हैं, बहुत इंटेलेक्चुअल्स होते हैं, बहुत बौद्धिक होते हैं, लेकिन ऐसी बातें देखने को नहीं मिलती हैं। और आप देखो कि बहुत सारी फिल्में बनती हैं, मेल डोमिनेंट फिल्में बनती हैं, गाने मेल डोमिनेंट बनते हैं। एक गाना आपने सुना होगा, वो है सलमान खान का दबंग का है ना, तंदूरी मुर्गी हूँ, गटकाले मुझे अल्कोहल से। तो ये एकदम से विमेन एम्पावरमेंट के अगेंस्ट है, विमेन डिग्निटी के अगेंस्ट है। तो मलयालम फिल्म इंडस्ट्री हो, चाहे फिर हमारी बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री हो, यहाँ तक कि हॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री, वहाँ भी महिलाओं को अधिकार नहीं दिए गए हैं। फिल्म इंडस्ट्री में महिलाओं के राइट्स पर बात होनी चाहिए, फिल्म इंडस्ट्री में भी महिलाओं को अधिकार मिलने चाहिए। तो आज के सेशन में हमने इस पर बात करी, इस चीज़ को समझा, और ये सवाल आपकी upsc मुख्य परीक्षा में हो सकता है। तो आज का सेशन मैं यही समाप्त करता हूँ। निश्चित रूप से सेशन आपके लिए लाभकारी रहेगा, उपयोगी रहेगा। और जैसा कि आप जानते हैं, करंट इनसाइट्स में मंडे टू फ्राइडे हम करंट अफेयर्स के एक टॉपिक को लेकर आते हैं, उस पर बातचीत करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक था कि भारत की फिल्म इंडस्ट्रीज और उनमें महिलाओं के अधिकारों पर क्या स्थिति है, उसको हमने हेमा कमेटी की रिपोर्ट के संदर्भ में समझा। आप हमारे साथ आज जुड़े, आपने हमारे साथ आज बात की, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। हमारे साथ जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, उज्जवल भविष्य का निर्माण कीजिए। नमस्कार।